नमस्कार, सलाम। हमारे इस खास कार्यक्रम चुनाव चक्र में आपका एक बार फिर स्वागत है। आप जानते ही हैं कि गुजरात और Himachal में मुख्यमंत्रियों ने शपथ ले ली है। गुजरात में BJP की वापसी हुई है और भूपेंद्र पटेल को एक बार फिर राज्य की कमान सौंपी गई है। भूपेंद्र पटेल के अलावा 16 मंत्रियों ने भी शपथ ली है। इनमें आठ कैबिनेट मंत्री, दो स्वतंत्र प्रभार और छह राज्य मंत्री हैं। उधर Himachal में सरकार बदल गई है। Congress ने BJP से सत्ता छीन ली है। Congress ने सुखविंदर सिंह सुक्खू को मुख्यमंत्री बनाया है। उनके साथ मुकेश अग्निहोत्री ने उप मुख्यमंत्री पद की शपथ ग्रहण की है। हालांकि अभी Himachal में कैबिनेट विस्तार का इंतजार है। हो सकता है जब तक आप ये प्रोग्राम देख रहे हो कैबिनेट मंत्रियों का भी ऐलान हो जाए। दिल्ली में भी मेयर का चुनाव नहीं हो पाया है। इसमें तमाम तकनीकी पेच फंसे हुए हैं या फंसाए गए हैं। तो आज इस खास एपिसोड में हम बात करेंगे क्या कुछ खास है गुजरात मंत्रिमंडल और Himachal में, और क्या अब नई सरकार जनता के मुद्दों की तरफ वाकई ध्यान देगी। इस सब पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं लगातार गुजरात चुनाव को कवर करते रहे हमारे साथी रिपोर्टर ऋषिराज आनंद और Himachal को कवर करने वाले हमारे साथी रविशंकर दुबे। तो शुरू करते हैं चुनाव चक्र। शुरुआत गुजरात से, ऋषि आपसे। आपने लंबे समय तक गुजरात कवर किया, चुनाव हो गए हैं, मुख्यमंत्री और मंत्रियों ने शपथ ले ली है।
बिल्कुल।
तो सियासी सवाल ये कि कैसा सामाजिक समीकरण है इस मंत्रिमंडल का, उसकी क्या खासियत है, क्या योग्यताएं हैं, कैसे देखते हैं?
मुकुल जी, शुरुआत तो इस बात से कि मंत्रिमंडल के पहले ही जो टिकट देने की भी जहां तक बात थी, उसमें भी कहीं ना कहीं जातीय समीकरण कुछ ठीक नज़र नहीं आता है। क्योंकि मैं आपको एक दो उदाहरण अगर दूं तो जैसे एक विधानसभा सीट है धानेरा, धानेरा में तकरीबन तीस हज़ार वोट जो हैं, यानी कि तीस प्रतिशत वोट जो हैं वो एस सी एस टी समाज के तरफ से हैं। हालांकि वहाँ से टिकट जो है वो आज से ही नहीं, बहुत पहले से, मतलब पिछले तीन विधानसभा चुनावों के वक्त से, भले वो कोई सी भी पार्टी हो, वो भले भाजपा हो, Congress हो, लेकिन पाटीदार समाज को ही वहाँ से टिकट हमेशा से दिया जाता है। और इसके अलावा आप कच्छ चले जाइए, कच्छ में भी यही हाल है। भुज तालुका, भुज को सभी जानते हैं।
जी जी।
भुज में अगर आप देखेंगे तो भुज में भी जो बन्नी का इलाका है, जहाँ से तकरीबन चालीस हज़ार वोट हैं, जहाँ अधिकतर तौर पर मुसलमान की जनसंख्या है, वहाँ पर भी अगर आप देखेंगे तो भी हमेशा से ओबीसी समाज को ही वोट दिया जाता है। कहीं ना कहीं ये बात सही है कि ये जो तैयारी नज़र आ रही है भाजपा की, ये 2024 की तैयारी है। और एक तरह से जो मतलब आगे जब हम बात करेंगे तो मैं आपको मुद्दों के हिसाब से भी बताऊंगा कि किस तरह से एक जो एडवांटेज है या एक एक तरह से जो वोट या वोट बैंक पॉलिटिक्स को किस तरह से देखती है भाजपा, उसमें पाटीदार पाटीदार्स को और ओबीसी समाज से आने वाले अन्य जातियों को किस तरह से का पलड़ा हमेशा से भारी होता है।
हाँ, तो वही है कि आ, हमेशा जो ऊपरी तौर पर BJP बहुत दावे और बात करती है कि जाति को तोड़ना है, लेकिन अंदरूनी तौर पर वो जाति को बहुत तरीके से बनाए रखना चाहती है,
जी बिल्कुल।
जिससे उसका पूरी की पूरी राजनीति ही उसकी जाति पर केंद्रित है। हालांकि वो दिखाती है कि वो जाति को नहीं मानती और जाति वो तोड़ने चाहती है, पर उसकी जो जाति तोड़ने की परिभाषा वो ये है कि हम सब हिंदू हैं, वो उसको सब में समाहित। इसी तरह से तो हम देखते हैं मुसलमानों को तो वो टिकट उसने देना पहले से ही बंद कर दिया है, बिल्कुल ही उनके यहाँ उसकी गुंजाइश ही नहीं है।
बंद कर दिया,
इसमें एक आता है महिला वाला प्रतिनिधित्व का सवाल। तो जिस मंत्रिमंडल में एक महिला को मंत्रिमंडल में रखा गया है, है ना, हालांकि चौदह महिला विधायक चुनी गई हैं BJP से, तो इसको लेकर क्या कहेंगे आप?
मौका दिया गया है। जी देखिए, एक तरह से जो मैंने देखा केवल आ, मतलब पीड़ितों की एक लेयर आपको गुजरात में देखने को मिलेगी। आ, सबसे पहले तो वो जाति के रूप में है, दूसरा वो धर्म के रूप में है, और उसके बाद आप किसी भी जाति किसी भी धर्म को के लोगों को देख लें, उसमें सबसे आखिर में आपको लाइन में जो दिखेंगी वो होंगी महिलाएं। विधायकों के तौर पर भले आपको वो एक जैसा कहते हैं ना कि रिप्रेजेंटेशन केवल एक दिखाने के लिए, प्रतिनिधित्व केवल दिखाने के लिहाजन वहाँ पर महिलाओं को जगह दे दी गई है, लेकिन जब आप मंत्रिमंडल को देखेंगे तो ये बात साफ हो जाएगी, जैसा कि आपने बताया कि केवल एक ही महिला है जिनको मंत्रिमंडल में जगह दी गई है। महिलाओं के मामले में इन्होंने अपने मैनिफेस्टो में भी आ, कुछ वादे किए हैं, जैसा कि हम जो बस सेवा है उसको फ्री कर देंगे, और उसके अलावा एक दो और ऐसे ही वादे हैं। हालांकि ग्राउंड रियलिटी यही है कि महिलाएं गुजरात में आज भी कहीं ना कहीं बंद दरवाजे के भीतर ही सीमित हैं, और इसका कारण साफ तौर पर यही है कि वो एक हायरार्की चुनावी तौर पर भी बनाई गई है। अगर मंत्रिमंडल में मान लीजिए अगर आ, संख्या होती महिलाओं की, तो शायद इस बात की आशंका लगाई जा सकती थी कि कुछ इसमें सुधार देखने को मिलेगा। हालांकि अभी आ, इसकी कोई पॉसिबिलिटी नज़र नहीं आ रही है।
हाँ, हालांकि वो दावा करते रहेंगे कि हमने मुख्यमंत्री भी महिला बनाई थी बीच में, तो ये तो एक सियासी बात हुई।
हाँ जी।
अब मैं थोड़ा Himachal की बात करूंगा रवि से। रवि, आप Himachal के बारे में बताएं, वहाँ सरकार बदली है तो लोगों की उम्मीदें भी ज़्यादा होंगी, तो मुख्यमंत्री का चयन, उप मुख्यमंत्री का चयन जिस तरह से हुआ उसको लेकर Himachal के लोगों की क्या प्रतिक्रिया है, किस तरह वो देख रहे हैं, और साथ ही मंत्रिमंडल की संभावनाओं पर भी आप बताएं।
देखिए, सरकार इसीलिए वहां की जनता ने पांच साल के बाद फिर से बदल दी, क्योंकि उन्हें पिछली सरकार से जो हताशा हाथ लगी थी, निराशा हाथ लगी थी, वो नई सरकार आकर के उसे पूरा कर सके। जैसे ओल्ड पेंशन स्कीम हो गई, महंगाई, बेरोजगारी और जो विश्वविद्यालय का जो छात्र संघ चुनाव बैन है और तमाम ऐसे मुद्दे थे, सड़कों का मुद्दा था, पानी का मुद्दा था, महंगाई का मुद्दा था, तमाम ऐसे मुद्दे हैं जिनको राहत के लिए एक बार फिर से जनता को Congress से अब आस है। लेकिन जहां तक मुख्यमंत्री की बात है कि मुख्यमंत्री के चयन को लेकर के, तो सबसे पहले नाम जो था वो वीरभद्र सिंह की पत्नी प्रतिभा सिंह का ही चल रहा था। लेकिन उनको अगर मुख्यमंत्री Congress सरकार बनाती तो शायद Congress की तरफ से दो चुनाव और एक्स्ट्रा हो जाते, जिसमें से एक विधानसभा का चुनाव था जिसमें छह महीने के अंदर अंदर उनको वहां की मेंबरशिप हासिल करनी ही होती, तो एक चुनाव ये हो जाता। और फिर एक मंडी लोकसभा क्षेत्र जहां से वो सांसद हैं, वो सीट भी खाली होती और वहां पर भी एक नया चुनाव होता, तो Congress के लिए दो चुनौतियां और ज्यादा हो जाती। इसके अलावा सुखविंदर सिंह सुक्खू, जिन्हें मुख्यमंत्री बनाया गया है, कहीं ना कहीं ये शुरुआत से देखा जा रहा था कि उनका नाम भी दूसरी तरफ चल रहा था। और जब एक पैनल गया था Congress का शिमला, तो सुखविंदर सुक्खू ने एक दिन पहले ये कहा था कि वो अपने मुख्यमंत्री पद की दौड़ से बिल्कुल बाहर हैं। तो जहां तक ये साफ होने लगा था कि वो अपना स्टैंड बहुत न्यूट्रल रख रहे हैं। मुख्यमंत्री पद की जो दौड़ थी उसके लिए उनके प्रतिभा सिंह के जो समर्थक थे वो बहुत ज्यादा नारे लगा रहे थे, और तो कहीं ना कहीं एक स्टैंड क्लियर हो गया था। सुक्खू ने अपना स्टैंड बहुत न्यूट्रल रखा था और उन्हें बनाना भी था, क्योंकि विक्रम जो विक्रम सिंह हैं उनके बेटे हैं वीरभद्र के और विक्रमादित्य सिंह प्रतिभा सिंह के, तो उनको ऐलान हो गया कि उनको मंत्रिमंडल में जगह दी जाएगी। हालांकि कहीं ना कहीं जिस तरह से जो बॉडी लैंग्वेज थी जब शपथ ग्रहण समारोह हो रहा था, तब राहुल गांधी और Congress के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और तमाम दिग्गज नेता जो Congress के थे वहां पहुंचे थे, और जिस तरीके से प्रतिभा सिंह को काफी तरीके से उनके साथ बिहेव किया जा रहा था, और एक बॉडी लैंग्वेज भी राजनी राजनीतिक लोगों की बता देती है कि आगे क्या होने वाला है, तो कहीं ना कहीं उन्हें भी मार्गदर्शक के तौर पर पार्टी के अंदर Himachal प्रदेश में बहुत बड़ी जिम्मेदारी मिलने वाली है। और उसके बाद मंत्रिमंडल की अगर बात करें तो मंत्रिमंडल में अभी बहुत सारे एमएलएज हैं जो अपनी अपनी दावेदारी ठोक रहे हैं। जैसे अब कई गुट पहले से थे, Himachal प्रदेश में एक सुक्खू का अलग गुट था, प्रतिभा सिंह का अलग गुट था, तो ऐसे कई गुट थे जो मुख्यमंत्री पद के लिए दावा ठोक रहे थे। उनके अपने अलग अलग एमएलए हैं जो जीते हैं। तो किसको कौन किसको मंत्री मंत्रिमंडल में जगह मिलती है ये तो देखने वाली बात होगी। लेकिन हाँ, ये जरूर कहा जा सकता है कि 2024 के लिहाज से जो Congress है वो कहीं ना कहीं किस सीट पर, किस क्षेत्र में किसका कितना ज्यादा प्रभाव है, इस इस दृष्टि को रखते हुए मंत्रिमंडल नया तैयार करेगी।
जी, तो वो वैसे सुक्खू का चयन भी एक मास्टर स्ट्रोक की तरह लिया जा रहा है। उन्हें एक ज़मीनी नेता के तौर पर पहचाना जाता है Himachal में और बहुत आम परिवार से वो आते हैं। रवि, जैसे आपने शुरुआत में ही बताया कि किस तरह की जनता की उम्मीदें थीं जिस वजह से सरकार बदली, तो आप इन उम्मीदों को किस तरह से अभी शुरुआती संकेत कैसे देख रहे हैं, जो उनकी समस्याएं, जो उनकी मुद्दे, जनता के मुद्दे जो आपने शुरू में भी गिनाए, उन पर किस तरह से देख रहे हैं कि काम शुरू होने के संकेत मिल रहे हैं, आ, किस आ, क्या कुछ उम्मीदें आप देख रहे हैं?
देखिए, जैसा कि जो जनता की उम्मीदें थी, मैंने बताया कि मुद्दे बहुत सारे थे। मैं वहां पर ग्राउंड पर घूमा हूं तो मुझे पता है कि वहां पर क्या-क्या परेशानियां थी। इसके अलावा सुक्खू ने शपथ लेने के दूसरे दिन ही जयराम सरकार के कई पुराने फैसले थे, कम से कम पंद्रह फैसले ऐसे थे जिन्हें पलट कर रख दिया। तो इसको लेकर के जयराम ठाकुर ने एक ट्वीट भी किया था कि भाई विपक्ष से कोई बातचीत नहीं हो रही है और ये एक रोष व्यक्त कर रहे हैं, ये बदला ले रहे हैं पुरानी सरकार से। और उनका ये कहना था कि हमने पांच साल काम किया था, अब नई सरकार को मौका मिला है तो वो भी उस तरीके से काम करके दिखाएं। लेकिन सुक्खू ने, मुख्यमंत्री सुक्खू ने पिछली सरकार के बहुत सारे फैसले पलट कर रख दिए। हालांकि अब आगे ये देखना होगा कि जो जनता की दरअसल जो बेसिक मुद्दे थे वहां पर, सबसे बड़ा ओल्ड पेंशन स्कीम जिससे ढाई लाख सरकारी कर्मचारी प्रभावित थे Himachal प्रदेश के, Congress ने पहले वादा किया था कि आने के कुछ दिनों के या कुछ महीनों के अंदर ही इसे लागू कर दिया जाएगा। तो अब वो देखना होगा कि सरकार इस पर कितना ज्यादा अमल करती है और जनता को कितना ज्यादा इस पर, उनके विश्वास पर खरी उतरती है। इसके अलावा वहां की अगर आप पानी की समस्या है, बहुत बड़ी पानी की समस्या है, चाहे शिमला हो जहां पर सारे बड़ी-बड़ी पार्टियों के या कह लें विधानसभा सब मुख्य कार्यालय वहीं पर मौजूद हैं। तो जब ऐसी जगह पर पानी की समस्याएं हैं तो बाकी Himachal में तो बात कुछ और ही होगी। तो पानी की बहुत ज्यादा जो एकदम बेसिक समस्याएं, हफ्ते हफ्ते भर कई गांवों में, कई जिलों में, बहुत ऊपर जो जिले हैं, जो बहुत ऊपर की तरफ गांव हैं, वहां पर हफ्ते हफ्ते भर पानी नहीं आता, तो लोगों की पानी की बहुत समस्या है। इसके अलावा महंगाई, बेरोजगारी, एक तीसरी चीज जो बहुत मुख्य थी, Himachal प्रदेश के कई ग्रामीण क्षेत्र ऐसे थे जहां पर जो एक स्कीम नाम दी गई थी फौजियों के लिए, अग्निवीर स्कीम, उसको लेकर बहुत ज्यादा गुस्सा था। तो उसमें कैसे इंप्लीमेंट ये सरकार केंद्र के साथ मतलब साझेदारी करके आगे जनता के लिए कर सकती है, तो एक ये भी देखने वाली बात होगी। बाकी महंगाई के मुद्दे तो हैं ही हैं और बेरोजगारी तो एक चीज है ही।
एक एक आखिरी उसमें कि सेब उत्पादकों का क्या आ, उनको लेकर क्या कहना है?
जी, सेब उत्पादक की सीधा सीधा परेशानी यही थी। देखिए, सबको पता है कि हिमाचल प्रदेश 21 प्रतिशत हिस्सेदारी हिमाचल प्रदेश की सिर्फ पूरे भारत में सेब की है। इसके बावजूद जो वहाँ का किसान जो पूरे साल भर मेहनत करता है, सेब की खेती करता है, सेब उगाता है, तो उस अब अगर आप वहां पर एक्चुअल उसका रेट देखें सेब का, तो अच्छे से अच्छा ए ग्रेड का सेब भी जो किसानों से डायरेक्ट खरीद लिया जाता है वो बहुत ज्यादा पचास रुपए में, और वही जाकर के कंज्यूमर एंड पर वो तीन सौ, साढ़े तीन सौ, पांच सौ, हजार इस तरीके से बिकता है। तो बीच का जो रेट है उसको लेकर किसान किसान की लड़ाई है कि वो बीच का रेट आखिर कहाँ जा रहा है, वो हमें क्यों नहीं मिल रहा है, क्योंकि इसमें किसानों की अथाह मेहनत है। सेब उगाना और उसकी रक्षा करना और इतनी सर्दी गर्मी में इतना आसान नहीं है।
तो रवि, चलिए अब सरकार नई बनी है, नई उम्मीदें हैं, नए संकेत दिए जा रहे हैं।
लेकिन
अगले आने वाले कुछ दिनों में, कुछ हफ्तों में या कुछ महीनों में बहुत साफ हो जाएगा कि Congress की सरकार किस तरफ बढ़ रही है, और क्योंकि उसे 2024 भी देखना है तो उसे तो इन वादों पर खरा उतरना ही होगा। तो फिलहाल इस जानकारी के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो ऋषि, अब आते हैं असल सवाल पर। सवाल है जनता के मुद्दे, जनता की समस्याएं, जनता की उम्मीदें। उन्होंने वही सरकार वापस ले आए हैं जिसे वो 27 साल से देख रहे थे, तो वो आजमाए को वो आजमा रहे हैं, तो उनकी उम्मीदें क्या हैं, किन वादों पर फिर वापस आई है ये सरकार, उसमें क्या संकेत आपको दिख रहे हैं?
बिल्कुल। मुकुल जी, यहाँ कई चीज़ें बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग हैं या फिर एक ऐसी अचंभित कर देने वाली बातें हैं कुछ जो आ, मैं चाहूँगा कि मतलब हमारे जो श्रोता हैं वो सुने इस बात को। शुरुआत में वापस से बन्नी से ही करूँगा और ख़ास तौर पर बन्नी के मुसलमानों की बात से करूँगा। आमतौर पर ऐसा देखा जाता है गुजरात में ये धारणाएं कई न्यूज़ चैनलों पर भी चली और हर जगह ये बात कही गई कि गुजरात के मुसलमान भी भाजपा को वोट देते हैं, लेकिन इसकी जो एक तरफ की सच्चाई है, दूसरी सच्चाई जो इसकी है, वो बात मैं आपसे शेयर करना चाहूँगा कहीं ना कहीं।
जी जी।
एक तरह से जब मैं बन्नी में और पूर्वी बन्नी में वहाँ के लोगों से जब मैंने बातचीत की, जो कि आखिरी सेटलमेंट्स हैं बीएसएफ कैंप्स के पहले, वहाँ पर जब मैं लोगों से मिला तो वहाँ पर आम धारणाओं से बिल्कुल अलग चीज़ देखने को मिली। वो ये थी कि वहाँ पर लोग भाजपा को ही वोट देते हैं। उनका जो विधानसभा है वो भुज पड़ता है, जो कि उनके क्षेत्र से 100 किलोमीटर की दूरी पर है। क्योंकि वहां जब आप जाएंगे तो सूखा है पूरा, बंजर ज़मीन है पूरी और सेटलमेंट्स बहुत दूर दूर पर हैं।
जी।
तो उनका विधानसभा क्षेत्र तो पहली बात भुज पड़ता है। अब वहां के लोगों का भाजपा को वोट देने का कारण क्या है? कारण ये है कि वो चाहते हैं कि उनका ये मानना है, उनकी सोच ये है कि भुज में जो लोग हैं अधिकतर लोग जो हैं वो भाजपा को ही वोट देंगे। यदि वो नहीं देते हैं तो वो नज़र में ही नहीं आएंगे। और उनकी जो पुरानी समस्याएं हैं, पानी से लेकर और सड़क से लेकर, आप मतलब मैं आपको अगर बता सकूं एक लाइन में, तो जहां पर सड़क खत्म होती है वहां से 15 किलोमीटर की जर्नी गांव के लिए शुरू होती है।
बिल्कुल कच्ची सड़क है जो आपको लेकर जाएगी।
आप उन गाँव में गए
मैं उस गांव में गया, गांव का नाम उड़ाई है, उड़ाई है जो कि बन्नी, पूर्वी बन्नी में आता है। और इस जगह के लोगों से जब आप मिलेंगे, मतलब वहाँ पर पंचायत ऑफिस है, पंचायत ऑफिस में पूरा कूड़ा भरा हुआ है, बाहर एक बोर्ड लगी हुई है जो पिछले एक साल से लगी है, वो है हर घर हर घर जल योजना की बोर्ड। लेकिन उस गांव में पंद्रह साल पुराने बनाए हुए टैंकर तक, वाटर टैंक्स जो बनाए गए हैं वो तक खाली हैं, जो वहाँ के पशुपालकों को मजबूर कर देते हैं आठ महीने माइग्रेट करने पर।
तो ये तो मुसलमानों को लेकर गुजरात मॉडल है।
ये ये एक जगह की बात हो गई।
और अब एक तो नया मॉडल, फिर रामपुर मॉडल हमने यूपी में देखा कि जहां वोट ही नहीं डालने दिया गया लोगों को। ये शिकायतें लगातार आई कि किस तरह से पुलिस प्रशासन, राज्य मशीनरी का दुरुपयोग किया गया। खैर, पर और मुद्दे जिस तरह से वहाँ भी आपने लगातार कवर किया है कि कैसे कैसे कारोबार बंद हैं, कैसे कैसे चीज़ें हैं, महंगाई भी है, उन बारे में बताइए कि और अब वो क्या उम्मीद लगाए हैं इसी सरकार से।
बिल्कुल। अ, तो सबसे पहली बात तो ये, अ, हम दो मुख्य फसलों की बात करते हैं जो पानी से जुड़ी हैं और जो किसानों के लिए अ, उत्तर गुजरात में सबसे ज़्यादा ज़रूरी हैं, वो हैं सरसों और मूंगफली। अ, ये दोनों पर एमएसपी, मुख्य तौर पर एमएसपी का लाभ कहीं ना कहीं वहाँ के किसानों को दिया जाता है, ऐसा अ, सरकार का कहना है। यहाँ पर दो बातें मैं आपसे आपसे बताना चाहूँगा। एक तो ये कि एमएसपी की सच्चाई क्या है, और दूसरी बात वो आगे सोच क्या रहे हैं कि मतलब कि किस सोच से वहाँ के लोगों ने भाजपा को वापस से जिताया है। तो यहाँ पे सबसे बड़ी जो एक विचलित करने वाली बात है वो तो ये है कि एमएसपी पर जो खरीद होती है उससे ज़्यादा दाम किसानों को आज के डेट में प्राइवेट मार्केट में मिलता है। और कहीं ना कहीं ये चीज़ उनके दिमाग में दिमाग पर मतलब एक तरह से नॉर्मलाइज कर दी जा चुकी है कि ऐसा ही होता है अब। यहाँ तक कि मतलब मैं आपको बताऊं, मैं पूरी व्यवस्था ही वो
पूरी व्यवस्था ही वो इस तरह कर देंगे तो वही जैसे अभी किसान कृषि बिल लाए थे, वो यही बताने के लिए कि हम सब अब प्राइवेट आपको उससे ज़्यादा दे रहा है, एमएसपी की बहुत ज़रूरत है नहीं एमएसपी, तो ये वो इस्टेब्लिश इस तरह से किया जाता है।
जी बिल्कुल। तो चूंकि ये चीज़ नॉर्मलाइज हो गई है इसलिए अब ये वहाँ के किसानों के लिए समस्या ही नहीं है। तो जब समस्या नहीं है तो उसका कोई असर तो आपको वोट पर देखने को मिलेगा ही नहीं। अ, दूसरी बात, सरकार का पिछला पिछले 2017 में भी ये वादा था, अभी भी उसी चीज़ को लेकर कहीं ना कहीं चुनाव भी लड़ा गया कि हम ड्रिप इरिगेशन में अ, किसानों को जो है वो सब्सिडी प्रदान कर रहे हैं। हालांकि जब आप देखेंगे तो उत्तर गुजरात में तो ड्रिप इरिगेशन का स्कोप ही खत्म है। ऐसा क्यों? क्योंकि जब हज़ार हज़ार फुट तक किसान को पानी नहीं मिलेगा और जितने भी छोटे किसान हैं या मीडियम स्केल किसान हैं वो सात लाख आठ लाख रुपए लगाकर खर्च कर बोरिंग की सुविधा के लिए वो ऑप्ट ही नहीं कर सकते।
नहीं करा,
मतलब जब उस चीज़ की सुविधा तक वो नहीं पहुंच पा रहे हैं तो सब्सिडी तो बहुत दूर की बात है।
बिल्कुल।
तो एक तरह से जो समस्याएं हैं, पानी को लेकर जो समस्या है, खरीद को, सरकारी खरीद को लेकर जो समस्या है, उसको इस कदर नॉर्मलाइज कर दिया गया है कि वो आ, मुद्दा बन ही नहीं पाया।
वोट देने के पीछे। और आखिरकार मतलब वापस से मैं एक विधानसभा के तौर पे अगर आप बताऊं, जैसा आप, आपका जो सवाल था कि लोग किस लिहाजन वोट करते हैं, तो जाति के रूप में वोट करना आज भी सबसे ज़्यादा काबिज है एक तरह से गुजरात में।
जी जी।
आप
जबकि जाति के लिए यूपी और बिहार को बदनाम किया जाता है।
बदनाम किया जाता है एक तरह से, मैं खुद बिहार से हूँ, मैं इस बात पर स्टैम्प लगा सकता हूँ।
जी जी जी
और एक तरह से मैं आपको बताऊं तो फिर से वही बात कि ये केवल एक पार्टी की कमजोरी नहीं है, ये हर पार्टी यही खेल खेलती है हर बार जनता के साथ।
जी जी। पर लेकिन अब सवाल BJP पे सबसे ज़्यादा आयात होगा क्योंकि 27 साल से वो हैं और केंद्र में भी 8 साल से उन्हीं की सरकार है।
जी बिल्कुल बिल्कुल
तो इसके खेती पानी के अलावा और क्या क्या आपने वहाँ देखा, किस तरह से चीज़ों को लेकर?
जी।
हम्म,
आ, एक तो बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, चौंतीस हज़ार आठ सौ किलोमीटर लंबा भारतमाला प्रोजेक्ट जो है रोड का जो ये है, वो अगर मैं गुजरात के पूर्वी गुजरात के बिल्कुल बॉर्डर क्षेत्र की बात करूं जो राजस्थान से कनेक्टेड है, जुड़ा है, थराड उस जगह का नाम है। थराड में कुछ गांव ऐसे हैं जैसे वंथड़ाऊ एक गांव है जो आखिरी गांव है वहाँ का। वहाँ जब आप जाएंगे तो आपको देखने को मिलेगा कि भारतमाला प्रोजेक्ट जो है वो दो तरफ से है और बीच में एक बड़ा सा कट है जहां आज भी एक खेत मौजूद है। तो यहाँ की बात कुछ ऐसी है कि एक तो किसान वहाँ पर शुरुआत से ही इस प्रोजेक्ट का विरोध करते आए हैं, इसलिए क्योंकि उनको उनकी ज़मीन का आ, पैसा नहीं मिला, आज तक नहीं मिला है।
उचित मुआवजा जी।
आ, और इसके पीछे दो कारण हैं कहीं ना कहीं। पहला तो ये कि आ, उस प्रोजेक्ट को बनाते वक्त जब सर्वे की जा रही थी, उस सर्वे तक की जानकारी वहाँ के किसानों को नहीं थी। उन्हें सिर्फ इतना दिख रहा था कि हमारे खेतों के ऊपर से ड्रोन उड़ रहे हैं, तो उन्हें ये बताया तक नहीं गया। उन्हें पता तभी चला जब जेसीबी पहुंच गई उनके खेतों तक। और वो जो कटा हुआ हिस्सा है वो एक ऐसी जगह है जहां पर किसानों ने आ, म, म, एक तरह से जेसीबी को आने नहीं दिया, फसल को काटने नहीं दिया। वहाँ पर आ, म, अनार की खेती होती है उस जगह पर, एक छोटे से जत्थे में जहाँ पर कुछ 700 साढ़े सात सौ अनार के पौधे लगाए हुए हैं। और म, मतलब एक तो ये मुद्दा है कि वहाँ पर जो किसानों, जिन किसानों की ज़मीन ली गई उनके लिए एक तरफ से दूसरी तरफ अपने खेत में जाने का, क्योंकि बीच में रोड बन गई तो अब आ, उनका जो खेत का जो बीच, बीच का जो हिस्सा है वो कट गया पूरी तरह से। खेत का एक हिस्सा बाईं ओर और दूसरा दाईं ओर हो गया। अब जाने के लिए उनके पास एक पास करने के लिए एक बीच से जगह भी नहीं है, जगह तक नहीं है। तो अगर किसी किसान को अपने इस तरफ के खेत से दूसरी तरफ जाना है तो उसे दो किलोमीटर का ये चलकर और दूसरी ओर जाना होगा, जिस वजह से हम्म
तो ये तो कुछ समस्याएं हुई। अब यही सरकार, क्योंकि मैं फिर इसी सवाल पर लौट रहा हूँ, इसे वापस लेकर आए हैं वो लगातार, तो इस सरकार ने क्या कुछ संकेत दे रही है, कुछ उन मुद्दों पर काम करेगी, बात करेगी जो जेन्युइन मुद्दे, ज़मीनी मुद्दे हैं?
जी। इसमें तो मतलब जो जिन आ, काम का संकेत सरकार ने दिया है उसमें सबसे बड़ा मुद्दा है बेरोज़गारी का। इन्होंने आने के पहले फिर आ, मतलब सत्ता में काबिज़ होने के पहले ही इन्होंने अपने मैनिफेस्टो में, अपने चुनावी पत्र में इन्होंने आ, एक तरह से वापस से जॉब्स प्रॉमिस किए हैं। और इसके पहले भी अगर आप देखें, चुनाव के ठीक पहले के जो छः सात महीने हैं उसमें उन भर्तियों को पूरा कर दिया गया। एक तरह से जिस रेवड़ी कल्चर की हम बात करते हैं जो आज बहुत ज़्यादा जिसका चलन है, उसी जो एक एक तरह से उसी चीज़ को अपनाया भाजपा सरकार ने भी चुनाव के ठीक पहले, जहां पर तीन से चार ऐसी सरकारी भर्तियां थी जो कि सात साल छः साल से पिछले पूरी नहीं हुई थी, हालांकि उनको पूरा कर दिया गया इस बीच में।
जी जी। बिल्कुल।
आ, तो ये एक सबसे बड़ा संकेत था कि जो बेरोजगारों का जो आक्रोश था, जो प्रोटेस्ट आप देखेंगे अगर तो नवंबर के पहले तक तकरीबन सात से आठ भर्तियों को लेकर प्रोटेस्ट जारी थे गुजरात में, गांधीनगर में, अहमदाबाद में, हर जगह। हालांकि वो रुक गए एकाएक, वो रुके, इसका जो असर है वो जो अर्बन इलाके थे, वो भले अहमदाबाद हो, वो भुज हो, वो बड़ौदा हो, सूरत हो, इन सभी जगहों पर देखने को मिला। इस तरह से देखने को मिला कि जब आक्रोश खत्म हो गया तो वो मुद्दा ही नहीं बन पाया, मुद्दा नहीं बना तो उसका वोट पर कोई असर नहीं पड़ा।
जी।
तो एक तो सबसे बड़ी चीज़ ये थी। दूसरी चीज़ ये थी कि जो कम्युनल डिवाइड हमेशा से गुजरात में बना हुआ है, उसको कहीं ना कहीं बहुत सही तरीके से प्लेस किया गया। प्लेस कुछ ऐसे किया गया कि जहां पर भी जैसे अहमदाबाद में बापूनगर सीट की अगर मैं बात करूं, बापूनगर में मुख्य रूप से जो संख्या है वो मुसलमानों की है। अब वहां पर भी आप अगर देखेंगे तो डिवाइड कुछ ऐसा है कि जो एक एक बड़ी सी, मेरे ख्याल से ये पूरे भारत में और कहीं नहीं होगा, आ, आ, लेकिन एक 20 फीट की बड़ी दीवार है जो कि डिवाइड करती है मुसलमान एरिया को हिंदू एरिया से, मतलब इंटरैक्शन वहां पर पूरी तरह से ख़त्म है।
ओ।
और इन्होंने अब क्या किया है कि वहां पर स्कूल प्रा, प्राथमिक शिक्षा के जो विद्यालय थे उनको वापस से, जो बहुत वक्त से बंद पड़े हुए थे, उनको शुरू कर दिया। तो शिक्षा का भी कहीं ना कहीं जो है
तो कम्युनल एजेंडा पे तो भाई हमारे गृह मंत्री जब गुजरात में याद दिलाते हैं 2002 तो वो बिल्कुल साफ कर देते हैं कि वो क्या करने जा रहे हैं और क्या उनकी पूरी मंशा है।
साफ कर देते हैं। बिल्कुल।
तो अब आने वाले समय में चीज़ें और साफ होंगी कि किस तरह से है, क्योंकि अभी 2022 तो जीत लिया, फिर 2024 भी जीतना है BJP को, तो उसे कुछ काम करके तो दिखाना होगा।
चौबीस।
महंगाई और बेरोजगारी का मोर्चा है, पूरे देश के लिए भी है। तो ऋषि, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
बहुत बहुत शुक्रिया।
तो आज के एपिसोड में हमने बात की गुजरात की, Himachal की, आपने हमारे दोनों साथियों को सुना। दोस्तों, अब ये साल ख़त्म हो रहा है। इस साल के आखिरी एपिसोड में हम बात करेंगे उन सभी सात राज्यों की जिनमें 2022 में चुनाव हुए और नब्ज टटोलेंगे 2023 में होने वाले नौ राज्यों के चुनावों की। फिलहाल दीजिए इजाज़त, और हाँ, इसी तरह हमारी पत्रकारिता को समर्थन देते रहिए। इसके लिए आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, हमारी वेबसाइट और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना है। सोशल मीडिया पर हमें लाइक और शेयर करना होगा। हमें उम्मीद है आप हमारा साथ ज़रूर देंगे। शुक्रिया, धन्यवाद।